So hello friends, this is Adi experiment channel. आज की इस वीडियो में हम पुली बनाना सीखेंगे। फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी पुली है ये, हमने होममेड तरीके से बनाई है और जो मार्केट में पुली आती है ना उससे भी काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। प्लीज़ कंप्लीट देखिएगा इस वीडियो को, वीडियो में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए।
Adi Lab Experiment.
तो गाइज मुझे आपकी काफ़ी सारी कमेंट्स मिल गई थी कि आदि भाई जो आपने सिलाई मशीन बनाने में पुली यूज़ की है उसे बनाकर दिखाइए। वैसे तो दोस्तों आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगी और ऑफलाइन भी, लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। सो गाइज आज की वीडियो में इसको बनाना सीखेंगे, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपली इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एयर ड्रॉप्स, जो आइज में डलती हैं, किसी भी टाइप की आप एयर ड्रॉप का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, बड़ी छोटी किसी भी टाइप की। तो हमें सिंपली इसको कट करना होगा। सो इसको कट करने के लिए हम यहाँ पर हेक्सा फ्रेम का यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स आप भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हमने इस कैप को बॉडी से अलग कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर की साइड इसमें बॉडी भी लगी हुई है, तो आपको लगाए रखनी है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर पीवीसी प्लास्टिक की फ्लैट शीट कर देंगे एक इस टाइप से। काफ़ी वीडियोस मैंने दिखा रखा है फ्रेंड्स, आप इसे गैस पर ही फ्लैट कर सकते हैं। सिंपली इस टाइप से हमें कुछ इससे बड़ा लेना है, गोल टाइप का। फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके डायमीटर में काफ़ी बड़ा है, तो हम इस टाइप से इसे रखेंगे और इसकी मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर फटाफट से हम इसकी मार्किंग कर देते हैं फ्रेंड्स। आपको इसी टाइप से दो मार्किंग करनी है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दो मार्किंग यहाँ पर दो गोले बना लिए हैं। अब इनको सिंपली हम इससे कट कर लेते हैं। सो गाइज अगर आपको हमारी Videos पसंद आती है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में हमारी Videos को शेयर किया कीजिए और हमें सपोर्ट करिए। सो गाइज अभी आप देख सकते हैं हमने काफ़ी अच्छे से इन्हें गोल टाइप में कट कर लिया और बीच में यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक निशान लगा लिया है। इसमें अभी हमें एक होल करना है फ्रेंड्स, और होल हम फटाफट से कर लेते हैं, बिल्कुल बीच में होना चाहिए गाइज, ये आप देख सकते हो। और ये जो होल हमें करना है वो गाइज हमें अपने कैप के हिसाब से होल करना है, ठीक है। तो हम फटाफट से इसे कर लेते हैं। सो अभी काफ़ी बड़ा ये होल हो चुका है। सो हमने इस टाइप से दोनों में होल कर लिए हैं और इसे इस टाइप से हम इस पर चढ़ा देंगे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस टाइप से टाइट आएगा, ठीक है। दोनों ही आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर लग जा रहे हैं। तो इस टाइप से हम इसको भी चढ़ा देंगे और इसको भी, और इन दोनों में थोड़ा सा हमें गैप रखना है इस टाइप से, और इन पर हमें इंस्टेंट ग्लू लगा देनी है। सो गाइज अभी हमारी इस तरीके से कुछ पुली हो गई है। इसके अंदर जो आप देख सकते हो खांचे खांचे से हैं, ये हमारे ग्रिप का काम करेंगे। बाकी आप इसे यूज़ में ले सकते हैं अभी, बट मैं इसमें एक और चीज़ यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ फ्रेंड्स। ये पाइप है, ठीक है, हैंड सैनिटाइजर किट में जो पाइप निकलता है इस टाइप का, उसको मैंने बीच में से यहाँ पर कट कर लिया है। उसे कट करने के बाद दोस्तों हमें इस टाइप से इसमें लगाना है, ठीक है। पहले हमें इसमें इंस्टेंट ग्लू डालनी होगी थोड़ी सी, तो यहाँ पर हम इंस्टेंट ग्लू डालकर फ्रेंड्स अच्छे से, फ्रेंड्स यहाँ पर आप गौर से देखिए, इसके अंदर इस टाइप से आपको लगानी है, ठीक है। और मैंने इसके साइज़ का इसे कट कर लिया था, तो ये ईजिली यहाँ पर लग जाएगी। पहले आपको इसे अच्छे से यहाँ पर चिपका लेना है। इस पाइप को लगाने के बाद आपको इस टाइप से कुछ देर के लिए पकड़ के रखना है दोस्तों, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जोड़ आएगा, ठीक है, जिसकी वजह से फिर से हट सकता है। बाकी आप इस पाइप के बिना भी इस पुली को बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसे लगाने से ये फायदा है कि हमारी जो बेल्ट है उसकी डायरेक्शन इधर उधर नहीं होगी। सो गाइस अभी हमारी पुली बनकर रेडी हो गई है। तो अभी हम इस पर पेंट भी कर देते हैं ताकि ये अट्रैक्टिव भी लगे थोड़ी सी। सो गाइस अभी हमारी पुली तो वर्क करने के लिए रेडी हो गई है, बट अब ये हमें एक काम और करना है। फ्रेंड्स ये रिफिल जो आपने पेन देखा होगा उसकी बॉडी की एक पार्ट है, छोटा सा मैंने कट कर लिया है, इसके अंदर हमें इस टाइप से लगाना है। इससे पहले हमें इसमें इंस्टेंट ग्लू लगानी होगी। सो अभी हम इसके अंदर इसे फिक्स कर देते हैं फ्रेंड्स इस टाइप से, और आपको थोड़ा सा प्रेस करना होगा, सो ईजिली लग जाएगा फ्रेंड्स। इसके ऊपर भी आप इंस्टेंट ग्लू लगा सकते हो अच्छे से। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, ये अपनी ग्रिप नहीं छोड़ेगा और हमें काफ़ी अच्छे से ये मोटर पर चल पाएगा। तो अभी हम मोटर लगा के इसमें टेस्टिंग करके देखते हैं फ्रेंड्स। सो गाइज अभी मैं इस पुली में अपना मोटर लगा के दिखाता हूँ किस टाइप से वर्क करेगा। सो गाइज अगर आपकी पुली थोड़ी सी लूज हो तो इसमें आप पेपर वगैरह लगा के उसे टाइट कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा काफ़ी अच्छे से इस मोटर में ये पुली लग चुकी है। तो अभी मैं आपको थोड़ा सा टेस्ट करके दिखाता हूँ कैसे ये वर्क करेगा। सो गाइज यहाँ पर मैंने एक छोटा सा सिस्टम बनाया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक पुली लगा दी है और यहाँ पर हमने अपनी जो पुली बनाई थी उसे मोटर के साथ कनेक्ट करके एक बेल्ट यहाँ पर लगा दी है, रबड़ बैंड। और यहाँ पर हम 12 वोल्ट बैटरी का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड चलिए इसको स्टार्ट करके देखते हैं किस टाइप से वर्क करेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसके वायर लगाने जा रहा हूँ, देखना आप कैसे वर्क करेगा एकदम। तो गाइज आप देख सकते हैं हमारी काफ़ी अच्छी से बेल्ट मतलब पुली जो है वर्क कर रही है। जो ओरिजिनल आती है दोस्तों ये मार्केट से लाई हुई है, इससे भी अच्छा हमारा यहाँ पर वर्क कर रही है पुली। यहाँ पर आपको जो ये बेल्ट यूज़ करनी है, यहाँ पर रबड़ बैंड की जगह यहाँ पर बेल्ट आपको यूज़ करनी होगी, तभी अच्छे से वर्क करेगी। तो I hope friends ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी, काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए यार, बहुत मेहनत हुई है इसे बनाने में। तो इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।